अभी दो दिन पहले ही salman khan की एक्स गर्लफ्रेंड सोमी अली ने salman khan पर गंभीर आरोप लगाए थे कि salman khan को पूजना बंद करो, वो एक वुमन बीटर है, वो औरतों पर हाथ उठाता है। अब इसी बीच एक और शख्स है जिन्होंने salman khan पर बहुत बड़ी बात कही है और कहा है कि salman khan के झूठे और फेक वादों के कारण मैं डिप्रेशन और एंजाइटी का शिकार हुआ हूं। ये और कोई नहीं बल्कि ex Bigg Boss contestant Asim Riaz है। Asim Riaz के ऊपर salman khan का हाथ है, ये सब जानते हैं। Asim Riaz bigg boss से निकलने के बाद किसी भी शो में नजर नहीं आए क्योंकि वो एक्सक्लूसिवली अपने आप को तैयार कर रहे थे salman khan की फिल्म भाईजान के लिए। अगर इंटरनेट खोलकर देखो और ये लिखो कि Asim Riaz in Salman Khan film, तो ऐसे हजारों आर्टिकल्स मिल जाएंगे जिसमें ये कंफर्म होता है कि Asim Riaz salman khan की भाईजान फिल्म में उनके छोटे भाई का किरदार कर रहे थे। उस बात को दो तीन साल गुजर गए, अभी तक Asim Riaz को कोई काम salman khan की तरफ से नहीं मिला है और इस कारण Asim Riaz ने बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स भी छोड़े हैं। अब Asim Riaz ने फाइनली salman khan को लेकर एक बहुत बड़ी बात कही है। हालांकि Asim Riaz ने भी वही किया है जो अक्सर एक्टर्स करते हैं जब वो किसी बड़ी पर्सनालिटी के बारे में बात करते हैं, वो नाम नहीं लेते हैं क्योंकि उन्हें इंडस्ट्री में जीना है, उनका करियर तबाह ना हो जाए, उन्हें और कोई काम देना दे। इसीलिए Asim Riaz ने भी एक ट्वीट तो किया है लेकिन उन्होंने salman khan का नाम नहीं लिखा है। बट जिसने भी ये ट्वीट पढ़ा सबने कहा ये तो salman khan ही है। मेरे पिता को इंडस्ट्री की एक इन्फ्लुएंशियल पर्सनालिटी ने एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट प्रॉमिस किया था जिसमें वो मुझे लेंगे। एक साल से भी ज्यादा समय हो गया है, इन्होंने समय-समय पर मेरा नाम लेकर अपने उस प्रोजेक्ट की हाइप क्रिएट की है और मीडिया ने भी ये खबरें बनाई और मीडिया में भी ये सब कंफर्म था। लेकिन मैं आपको बताता हूं कि ये सभी फेक प्रोमिसेस मुझे नीचा नहीं गिरा सकते हैं। जो प्रेशर, जो एंजाइटी इन लोगों ने मुझे दिया है वो मेरे जज्बों को नहीं रोक सकते। मैं जो अभी कर रहा हूं मैं वही करूंगा, मैं अपने तौर से दुनिया जीऊंगा। कुछ इस तरीके से Asim Riaz ने ये ट्वीट किया है। इस ट्वीट में Asim Riaz ने कहीं भी salman khan का नाम नहीं लिया है, लेकिन इन्फ्लुएंशियल पर्सनैलिटी और asim का नाम लेकर एक साल से भी ज़्यादा समय से फिल्म को भुनाया जा रहा है। इससे साफ पता चलता है कि ये salman khan ही है और कमेंट सेक्शन ने तो सब रिवील कर ही दिया। ऐसे में अब salman khan पर एक और इंसान ने आरोप लगाया अपना करियर शुरू होने से पहले ही बर्बाद करने का। इससे पहले अरिजीत सिंह और विवेक ओबरॉय का करियर भी salman khan के कारण तबाह हो चुका है।